हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी विद्यार्थियों का मेरे YouTube channel Dharmendra Garg English classes में हार्दिक स्वागत है। आज की इस वीडियो में मैं आपको 12th class English compulsory के लिए प्रिस्क्राइब्ड Rainbow text book में दी गई पांचवें व अंतिम नंबर की कविता The Snare को अनुवाद सहित स्पष्ट करूंगा। साथ ही कठिन शब्दों का अर्थ एवं अंत में बोर्ड परीक्षा में पूछे जाने वाले प्रश्नों को उनके उत्तर सहित समझाऊंगा। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब करें। डियर स्टूडेंट्स, The Snare का हिंदी अर्थ होता है जाल या फंदा, और ये कविता एक मशहूर लेखक जेम्स स्टीफंस के द्वारा लिखी गई है। चलिए सबसे पहले कविता का पठन यानी रेसिटेशन करते हैं। I hear a sudden cry of pain, there is a rabbit in a snare. Now I hear the cry again, but I cannot tell from where. But I cannot tell from where he is calling out for aid, crying on the frightened air, making everything afraid. Making everything afraid, wrinkling up his little face, as he cries again for aid, and I cannot find the place. I cannot find the place where his paw is in the snare. Little one, oh little one, I am searching everywhere. तो चलिए अब कविता को विद एक्सप्लेनेशन समझते और पढ़ते हैं। तो सबसे पहले lines 1 to 4। I hear a sudden cry of pain, there is a rabbit in a snare. Now I hear the cry again, but I cannot tell from where. तो सबसे पहले बात करते हैं ऊपर दिए गए एक्सट्रैक्ट में दिए गए कठिन शब्दों के बारे में, वर्ड मीनिंग्स के बारे में। आई द पोइट, आई शब्द इसमें जेम्स स्टीफन पोइट के लिए इस्तेमाल हुआ है। क्राई, क्राई का मतलब होता है ए लाउड चीख, ए लाउड साउट यानी चीख को कहते हैं क्राई। पेन का अर्थ होता है सफरिंग यानी दर्द या कष्ट। रैबिट का अर्थ होता है हेयर यानी खरगोश, और स्नेयर का हिंदी में अर्थ होता है जाल या फंदा। स्नेयर को नूज भी कहते हैं और यह सिंबल है कैप्टिविटी या लॉस ऑफ फ्रीडम का, यानी स्वतंत्रता का हनन, और कैप्टिविटी का मतलब होता है कैद, तो ये कैद का प्रतीक है। तो ट्रांसलेशन इन हिंदी, I hear a sudden cry of pain. Poet James Stephen कह रहे हैं कि I hear a sudden cry of pain, अचानक मुझे, पेन कहते हैं दर्द, कष्ट, अचानक मुझे दर्द भरी या कष्ट भरी आवाज सुनाई देती है। There is a rabbit in a snare, कहीं पर एक फंदे में एक रैबिट, एक खरगोश फंसा हुआ है। Now I hear the cry again, अब मैं दोबारा से मुझे उसकी वो चीख सुनाई देती है। But I can not tell from where, लेकिन पोइट कह रहा है लेकिन मैं आपको ये बता नहीं सकता कि वो जो, कि वो जो पेनफुल जो क्राई है, वो जो कष्टप्रद आवाज़ है वो कहाँ से आ रही है। यह नीचे इसका ट्रांसलेशन दिया हुआ है इन हिंदी में। कवि कहता है कि मैं अचानक आती हुई एक दर्द भरी चीख सुनता हूँ, किसी जाल में एक खरगोश फंसा हुआ है। अब दोबारा मैं वही चीख सुनता हूँ, लेकिन मैं बता नहीं सकता कि वो चीख कहाँ से आ रही है। Now translation in English. The poet says that he hears a sudden cry of pain or suffering. A rabbit is trapped in a snare. Now the poet again hears the painful cry, but he cannot tell the place where the sound is coming from. चलिए अब बात करते हैं lines 5 to 8. But I cannot tell from where. He is calling out for aid, crying on the frightened air, और making everything, making everything afraid. तो सबसे पहले बात करते हैं कठिन शब्दों के बारे में, वर्ड मीनिंग्स के बारे में बात करते हैं कि पहला शब्द है इसमें एड। एड का अर्थ होता है हेल्प यानी मदद। दूसरा शब्द है इसमें फ्राइटेंड। फ्राइटेंड का मतलब होता है अफ्रेड, डरा हुआ यानी फीलिंग फियर। हिंदी में इसका अर्थ होता है भयभीत। एयर अ पर्टिकुलर फीलिंग और अफ्रेड का मतलब यहाँ पर होता है भयभीत। तो चलिए बात करते हैं इसके चार लाइनों के हिंदी अनुवाद के बारे में, ट्रांसलेशन के बारे में। देखिए, I can not tell from where, poet James Stephen कह रहे हैं कि मैं आपको बता नहीं सकता कि वो जो आवाज़ है, जो पेनफुल आवाज़ है, वो कहाँ से आ रही है। He is calling out for he is calling out for aid, और वो जो खरगोश है, जो ट्रैप्ड में फंसा हुआ जो खरगोश है, वो लगातार मदद के लिए चीख रहा है, मदद के लिए बुला रहा है। Crying on the frightened air, उसकी जो आवाज़ है वो बहुत ही, अ, फ्राइटेंड का मतलब है, अ, फुल ऑफ फियर, यानी जो खरगोश है वो बहुत भयभीत है। और मेकिंग एवरीथिंग अफ्रेड, और वो आसपास सभी चीज़ों को और सभी जानवरों को भयभीत कर रहा है।
यह इसका ट्रांसलेशन दिया हुआ है हिंदी में। कवि कहता है कि मैं बता नहीं सकता कि वो खरगोश कहाँ से मदद के लिए पुकार रहा है, तो वो भययुक्त होकर चीख रहा है ना, ऊपर जैसे दे रखा है crying on the frightened deer, यानी वो भययुक्त होकर चीख रहा है और हर चीज़ को भयभीत कर रहा है। नीचे इसका जो ट्रांसलेशन है वो इंग्लिश में दिया हुआ है। Poet says that he can not tell the place from where the rabbit is calling out for help, और it is, rabbit की बात हो रही है, it is frightened while crying and making everything afraid. चलिए अब बात करते हैं lines 9 to 12। Making everything afraid, wrinkling up his little face as he cries again for aid and I can not find the place. तो सबसे पहले बात करते हैं वर्ड मीनिंग्स। ऊपर दिए गए एक्सट्रैक्ट में जो कठिन शब्द दिए हुए हैं उनके अर्थ के बारे में। तो पहली लाइन का जो अंतिम वर्ड है ये अफ्रेड, नीचे दे रखा है अफ्रेड का मतलब होता है हिंदी में भयभीत, यानी full of fear. Wrinkling up का मतलब होता है to make the skin on your face form into lines और फोल्ड्स, मतलब कहने का मतलब दर्द की वजह से, आ, अपने चेहरे को सिकोड़ना या अपने चेहरे को विकृत करना होता है रिंकलिंग अप, मरोड़ना। एड का मतलब मदद होता है, हेल्प, और फाइंड, और फाइंड का अर्थ होता है डिस्कवर, यानी पता लगाना। लोकेट का भी वही अर्थ होता है और सर्च का भी वही अर्थ होता है। तो फाइंड का मतलब यहाँ पर डिस्कवर, लोकेट, सर्च, पता लगाना है, ढूँढने से है। तो चलिए बात करते हैं ट्रांसलेशन इन हिंदी के बारे में। तो कह रहे हैं देखिए फर्स्ट लाइन में जैसे कहा गया है कि मेकिंग एवरीथिंग अफ्रेड, यानी जो खरगोश है वो हर चीज़ को भयभीत कर रहा है अपनी दर्द भरी आवाज़ के साथ। Wrinkling up his little face, और अपने छोटे से चेहरे को मानो मरोड़ रहा है दर्द की वजह से। As he cries out for aid, वो मदद के लिए पुकार रहा है, मदद के लिए चिल्ला रहा है। And I can not find the place, लेकिन पोइट जो है बहुत ही हेल्पलेस है, वो उस जगह को डिस्कवर नहीं कर पा रहा है, वो इस जगह को लोकेट नहीं कर पा रहा है जहां पर जो रैबिट है वो फंसा हुआ है। तो यहाँ ट्रांसलेशन हिंदी दिया हुआ है कि जब खरगोश दोबारा से मदद के लिए चिल्लाता है तो वो अपना चेहरा दर्द से सिकोड़ता है, वो हर चीज़ को भयभीत करता है। कभी कहता है कि मैं उस स्थान को ढूंढ नहीं पाता हूँ। Translation in English, as the rabbit cries again for help, it wrinkles up its little face and making everything afraid. Poet says that he is unable to find और locate the place.
चलिए बात करते हैं लाइंस 13 टू 16। ये इस कविता की अंतिम चार लाइन हैं। Now I can not find the place, now I can not find the place where his paw is in the snare. Little one, O little one, I am searching everywhere. तो बात करते हैं इसके कठिन शब्दों के बारे में। वर्ड मीनिंग्स, पॉ, जैसा कि इसकी जो ये वर्ड दे रखा है यहाँ पर पॉ, पॉ का अर्थ होता है the foot of an animal that has claws और नेल्स, यानी पंजा। पॉ का अर्थ होता है पंजा। और लिटिल वन यहाँ पर रैबिट के लिए इस्तेमाल हुआ है, लिटिल वन एक छोटा सा जानवर रैबिट। तो चलिए अब बात करते हैं इसके ट्रांसलेशन के बारे में, अनुवाद के बारे में। तो देखिए इसकी पहली लाइन थी इसकी कि I can not find the place. कवि जेम्स स्टीफन कह रहे हैं कि मैं उस जगह का पता नहीं लगा सकता या लगा पा रहा हूँ, where his paw is in the snare, जहाँ पर खरगोश का जो पंजा है, पॉ उसका पंजा, खरगोश का पंजा इज इन द स्नेयर, फंदे में फंसा हुआ है या जाल में फंसा हुआ है। Little one, oh little one, यानी जो पोइट है बहुत ही सैड है, बहुत ही उदास है और बहुत ही हेल्पलेस भी है, क्योंकि वो इस छोटे से और इस पुअर जानवर की मदद नहीं कर पा रहा है। Little one, O little one, I am searching everywhere, और वो उसको हर जगह सर्च कर रहा है, लेकिन वो उसको फाइंड नहीं कर पा रहा है कि उस खरगोश का जो पंजा है या खरगोश कहाँ पर जाल में कैद है। नीचे इसका ट्रांसलेशन दिया हुआ है हिंदी। कवि कहता है कि मैं उस स्थान को ढूंढ नहीं पाता हूँ जहाँ उसका पंजा जाल में फंसा हुआ है। अरे छोटे से प्राणी, अरे छोटे से प्राणी, मैं हर जगह तलाश कर रहा हूँ। Translation in English, the poet says कि he is unable to find और locate the place where the rabbit's paw is trapped in the snare. Little one, O little one, the poet says he is searching for the rabbit everywhere. तो हर जगह पोइट उस रैबिट का पता लगाता है, लेकिन अल्टीमेटली वह जगह को फाइंड नहीं कर पाता जहां पर उस रैबिट का जो पॉ है वो एक स्नेयर में फंसा हुआ है। चलिए अब बात करते हैं poets views about the poem, जो कवि के जो विचार इस कविता में व्यक्त हुए हैं उनके बारे में। देखिए, poem depicts the poet's sympathetic attitude towards animals. ये जो कविता है वो कवि के सिंपैथेटिक यानी सहानुभूति सहानुभूतिपूर्ण जो उसका एटीट्यूड है, जो रवैया है टुवर्ड्स एनिमल, जानवरों के प्रति, उसको दिखाती है, उसको चित्रित करती है। यानी कवि ने इस कविता में जानवरों के प्रति एक सहानुभूतिपूर्ण, दयापूर्ण रवैया अपनाया है। The poem is about the protection and freedom for wild animals. और एक कविता जंगली जानवरों के प्रति प्रोटेक्शन, जंगली जानवरों के संरक्षण और उनकी स्वतंत्रता के बारे में, उनकी फ्रीडम के बारे में है। The poet hears the painful cry of a frightened rabbit. जो कवि है पेनफुल क्राई, एक दर्द भरी आवाज सुनता है एक फ्राइटेंड रैबिट, एक डरे हुए खरगोश की, whose paw is trapped in a snare, जिसका पंजा एक जाल में फंसा हुआ है। He gets help, he gets restless, कभी बेचैन हो जाता है, परेशान हो जाता है। He searches the poor creature, वो हर जगह उस बेचारे उस जानवर का पता लगाने की कोशिश करता है मदद करने के लिए, ताकि वो उसकी मदद कर सके। But he is unable to locate him, लेकिन वो उसको डिस्कवर नहीं कर पाता। तो the rabbit's freedom is curtail, इस तरह से उस खरगोश की जो स्वतंत्रता है वो कर्टेल है, वो छीन ली गई है उससे। और the poets wants to free him again, और कवि उसे स्वतंत्र करना चाहता है। तो यहाँ पर इस कविता के माध्यम से कवि ने अपने रीडर्स में जंगली जानवरों के प्रति एक सहानुभूतिपूर्ण दृष्टिकोण अपनाने की मतलब एक तरह से सलाह दी है और उनमें एक सहानुभूति पैदा की है कि वो जंगली जानवरों के प्रति एक सहानुभूतिपूर्ण रवैया रखें। यहाँ नीचे ऊपर दिए गए जो लाइन्स थी उनका हिंदी जो अनुवाद है वो दिया हुआ है। कवि जानवरों के प्रति, कवि के प्रति जो कविता है वो जानवरों के प्रति कवि के सहानुभूतिपूर्ण रवैये को दिखाती है और कविता जानवरों के संरक्षण और स्वतंत्रता के बारे में है। कवि एक डरे हुए खरगोश को की कष्टप्रद चीख सुनता है जिसका पंजा जो है वो जाल में फंसा है। कवि बेचैन हो जाता है, वह उस बेचारे जानवर को सभी जगह मदद के लिए तलाशता है, किंतु वह उसे तलाश नहीं पाता और खरगोश का पैर जाल में फंसा हुआ है, उसकी स्वतंत्रता छीन ली गई है और कवि उसे स्वतंत्र करना चाहता है। यहाँ पर जो पोइम के, जो पोइम में कवि के विचार व्यक्त हुए हैं तो ऊपर जो इंग्लिश दी हुई है उसके जो कठिन शब्द है वो यहाँ दे रखे हैं, जैसे सिंपैथेटिक, सहानुभूतिपूर्ण, ताकि विद्यार्थियों को इस लाइनों को याद करने में, उनको समझने में परेशानी ना हो। एटीट्यूड का मतलब होता है रवैया और प्रोटेक्शन का मतलब होता है संरक्षण। यहाँ फ्रीडम, फ्रीडम का अर्थ होता है स्वतंत्रता, वाइल्ड एनिमल्स वन्यजीव जंगली जानवर, पेनफुल यानी दर्द भरी, क्राई का मतलब होता है चिल्लाना, फ्राइटेंड का अर्थ होता है डरे हुए, रैबिट यानी खरगोश, स्नेयर का मतलब होता है जाल, लोकेट माने तलाशना, पॉ का मतलब होता है पंजा पैर, रेस्टलेस बेचैन, कर्टेल छीन लेना और फ्री का मतलब होता है आज़ाद करना है, स्वतंत्र करना। चलिए अब बात करते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनके आंसर्स के बारे में। जैसा कि हम, मैं आपको बार-बार, अ, हर पोइम्स में बताता हूँ कि इन पांच कविताओं से जो Rainbow text book में पांच कविताएं विद्यार्थियों के अध्ययन के लिए दी हुई हैं, उनमें दो तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। एक प्रश्न होते हैं एब्स्ट्रैक्ट टाइप क्वेश्चंस, दो प्रश्न बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाएंगे और उनमें से एक प्रश्न विद्यार्थियों को अटेम्प्ट करना है, वो चार अंकों का होगा। और ये जो एक्सट्रैक्ट यहाँ दिया हुआ है ऊपर, ये जो लाइन है चार, ये बोर्ड परीक्षा 2019 में ये एक्सट्रैक्ट पूछा गया है। तो मैं आपके लिए इस एक्सट्रैक्ट को पढ़ता हूँ। I can not find the place where his paw is in the snare, little one O little one, और I am searching everywhere. तो चलिए इसके क्वेश्चंस देखते हैं कि क्या क्वेश्चंस पूछे गए थे। तो पहला क्वेश्चन था इसमें कि what does the line little one O little one suggest you, ये जो लाइन है इसमें थर्ड एक्सट्रैक्ट में, ये हमारे लिए क्या सजेस्ट करती है। और दूसरा क्वेश्चन था कि I can not find the place, तो which place is the poet unable to find, कौन सा स्थान पोइट जो है वो अनेबल था फाइंड करने में। तो little one O little one, पहले, पहले प्रश्न का जवाब देखते हैं कि देखिए ये जो लाइन थी, the line suggest करती है कि miserable state, the miserable state of the rabbit, rabbit की जो दुख भरी स्थिति है ना उसको रिफ्लेक्ट करती है। और पोइट्स पिटी, पोइट की दया और love towards the small animal. और यानी ये जो लाइन थी little one O little one, ये कविता की बहुत दुखदाई स्थिति को और साथ ही कब, कवि का जो प्रेम और दया है ना जंगली जानवर के प्रति, उसको रिफ्लेक्ट करती है, उसको दिखाती है। दूसरा क्वेश्चन था I can not find the place, यही क्वेश्चन था। तो which place, कौन से प्लेस की बात हो रही है? तो देखिए the poet is unable to find the place, तो यहाँ पर प्लेस की बात हो रही है where the rabbit paw, where the rabbit paw is trapped in the snare, वो स्थान जहाँ रैबिट का जो पंजा है वो जाल में फंसा हुआ है। चलिए तो अब बात करते हैं, ये दूसरा एक्सट्रैक्ट था, देखिए ये दूसरा एक्सट्रैक्ट है, यहाँ दूसरा एक्सट्रैक्ट दे रखा है, इसको भी पढ़ते हैं कि I hear a sudden cry of pain, there is a rabbit in snare, now I hear the cry again but I can not tell from where. तो इसमें पहला क्वेश्चन है कि what is the rhyming scheme of the stanza, ये जो चार लाइन दे रखी है उनकी राइमिंग स्कीम। और दूसरा क्वेश्चन है नेम द पोएम और the name the poem and the poet, ये जो चार लाइन है कौन सी कविता से ली गई हैं और उस कविता की जो राइटर है वो पोइट है वो कौन है। तो सबसे पहले पहला प्रश्न है कि राइमिंग स्कीम। देखिए राइमिंग स्कीम निकालने के लिए हर एक लाइन के अंतिम शब्द को देखिए, जैसे यहाँ पेन है, दूसरी लाइन का स्नेयर है, तो पेन और स्नेयर और अगेन। तो आप ध्यान से देखिए, पेन पहली लाइन और तीसरी लाइन का जो अंतिम वर्ड है पेन और अगेन, उनकी राइम सेम है। और ऐसी दूसरी लाइन और चौथी लाइन का अंतिम वर्ड उसकी राइम सेम है। तो राइम को हम ए स्मॉल ए से लिखना शुरू करते हैं, तो पेन को ए देते हैं, बी का और ए से अलग साउंड है तो इसको बी देते हैं स्नेयर को, लेकिन अगेन का और पेन के साथ सेम साउंड है तो उसको दोबारा से ए देंगे, और स्नेयर सेकंड लाइन का फोर्थ लाइन के साथ राइमिंग है तो इसको बी देंगे। तो इस स्ट्रैट की जो राइमिंग है वो ए बी और ए बी है।
और जो इसमें सेकंड प्रश्न पूछा गया था इसके अंदर कि name the poem and the poet, तो देखिए इस पोइम का नाम है जहाँ से एक्सट्रैक्ट लिया गया वो Snare पोइम है और उसके पोइट हैं जेम्स स्टीफंस। तो जी अब बात करते हैं शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चंस। तो ये बोर्ड परीक्षा में आ, चार शॉर्ट आंसर टाइप प्रश्न पूछे जाते हैं और विद्यार्थियों को तीन करने होते हैं और तीन सिक्स मार्क्स विद्यार्थियों को कैरी करते हैं, यानी हर एक प्रश्न दो अंकों का होता है। तो देखिए पहला इसमें जो प्रश्न है कि where does the poet search the rabbit and why, तो आप आंसर देने की कोशिश करते हैं, बाद में इसके आंसर देखेंगे। Where does the poet search the rabbit and why, ये बोर्ड परीक्षा 2018 में पूछा गया था। तो where does the poet search the rabbit, तो बताइए रैबिट पोइट जो है रैबिट को कहाँ सर्च करता है और क्यों सर्च करता है, कहाँ सर्च करता है और क्यों सर्च करता है। तो चलिए मैं इसका आंसर देता हूं कि जो पोइट है वो रैबिट को एवरीवेयर, हर जगह सर्च करता है, और क्यों सर्च करता है, फॉर हेल्प, उसकी मदद करने के लिए। तो चलिए इसके आंसर्स को देखते हैं नीचे। तो यहाँ इसका ए में आंसर लिखा हुआ है the poet searches the rabbit everywhere to help him, उसकी मदद करने के लिए। अब सेकंड प्रश्न B, explain the phrase frightened deer. तो यहाँ पर एक वर्ड था फ्राइटेंड डियर, उसका क्या अर्थ है? तो देखिए इसका अर्थ यहाँ लिखा हुआ है the rabbit is trapped in a snare, rabbit जाल में फंसा हुआ है। तो इज टेरिबली अफ्रेड, वो बहुत ज्यादा डरा हुआ है और हर चीज और making other animals afraid too, और दूसरे जानवरों को भी भयभीत कर रहा है। तो फ्राइटेंड डियर का मतलब है the rabbit is full of fear, बहुत डरा हुआ है। तीसरा जो इसमें प्रश्न है कि who is afraid and why, इसका आंसर देने की कोशिश करें। Who is afraid, the rabbit is afraid, खरगोश डरा हुआ है। क्यों डरा हुआ है? Because he is trapped, क्योंकि वो उसका जो पैर है, इसका जो पौ है वो जाल में फंसा हुआ है। तो इसका आंसर देखते हैं, रैबिट is afraid, rabbit डरा हुआ है because he is trapped in a snare, क्योंकि वो जाल में फंसा हुआ है। चलिए question D, what provides the unity to the poem. देखिए इस कविता को एक, एक तरह की यूनिटी प्रदान की गई है, वो क्या चीज़ है जो इस कविता को यूनिटी प्रदान की गई है? तो इसका आंसर देखते हैं कि देखिए इस कविता की खास बात भी है, the last line of every stanza, मैं भी आपको बताऊंगा, हर एक स्टेंजा की जो अंतिम लाइन है वो रिपीट हुई है at the beginning of the next one, अगले स्टेंजा की फर्स्ट लाइन के रूप में, और यही इस कविता को एक यूनिटी प्रदान करती है। जैसे मैं आपको थोड़ा सा बैक ले चल के बता देता हूँ एक मिनट के लिए।
यह देखिए, ये इस ये पोइम है। यह देखिए, जैसे ये एक्सट्रैक्ट है तो इस पहला जो एक्सट्रैक्ट है इस कविता की अंतिम लाइन को देखिए, I can not tell from where, ठीक है। और इस एक्सट्रैक्ट की जो ये अंतिम लाइन है वो अगले एक्सट्रैक्ट की फर्स्ट लाइन के रूप में रिपीट हुई है। यहाँ देखिए, I can not tell from where. तो ये चीज़ इस कविता को एक यूनिटी जो है वो प्रदान करती है। चलिए, अब तक हमने डी प्रश्नों के बारे में बात की, अब हम पढ़ते हैं क्वेश्चन ई कि find the words और phrases depicting the condition of the rabbit. आपको ऐसे वर्ड्स और फ्रेजेस फाइंड करने हैं जो रैबिट की जो कंडीशन है, जो स्थिति है, जो बहुत ही मिजरेबल कंडीशन है रैबिट की, उसको रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, उसको बता रहे हैं। तो इसके आंसर में हम देख सकते हैं ई में, तो ये कुछ लाइंस हैं जो रैबिट की मिजरेबल स्टेट को बता रही हैं, जिससे रैबिट कह रहा है he cries again for aid और his paw is in the snare wrinkling up his little face. तो ये कुछ फ्रेजेस हैं जो रैबिट की मिजरेबल स्टेट को रिफ्लेक्ट कर रही हैं। चलिए क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन एफ के बारे में बात करते हैं। What purpose does the interjection but serve in the poem. तो यहाँ पर ऊपर एक जगह व्हाट शब्द, व्हाट एक इंटरजेक्शन है, उसका इस्तेमाल हुआ है, तो वो क्या पर्पज है, क्या उसका उद्देश्य है जो यहाँ पर यूज हुआ है। तो देखिए इंटरजेक्शन जो व्हाट है वो दिखाता है कि poet is helpless to help the rabbit, कि पोइट असहाय है रैबिट की मदद करने के लिए, और he is unable to locate, क्योंकि वो इस जगह को लोकेट नहीं कर पाता where the animal is trapped. तो ये पोइट की हेल्पलेसनेस को दिखा रहा है। नेक्स्ट इसमें जो क्वेश्चन था जी, एक क्वेश्चन था कि, कि what is the theme of the poem, इस कविता की थीम क्या है। तो ऊपर हमने जो इस कविता के बारे में जो व्यूज पढ़े थे वही इस कविता की थीम भी है। तो हम इसको ध्यान से अगर हम पढ़ लें तो ये कविता की थीम भी है। जो लाइनें हैं यहाँ पर, ये लाइनें कि जो पोइट्स व्यूज हैं अबाउट द पोइम, तो ये कविता की थीम भी है। और अगला जो इसमें प्रश्न है, लास्ट प्रश्न जो दे रखा है कि व्हाट एटीट्यूड, ये जो इसमें प्रश्न दे रखा है कि what attitude does the poet have towards the rabbit's plight. तो पोइट का जो एटीट्यूड है वो क्या है, और रैबिट की जो दुर्दशा है, जो प्लाइट है, उसके प्रति जो उसकी मिजरेबल स्टेट है, तो पोइट का क्या एटीट्यूड है। तो हम ऊपर भी बात कर चुके हैं पोइम्स के व्यूज के बारे में। पोइट एक सिंपैथेटिक एटीट्यूड दिखाता है किसके बारे में, रैबिट की प्लाइट को लेकर। He wants to help him, वो उसकी मदद करना चाहता है, पर unfortunately he is unable to find the place where is paw is trapped in the snare, लेकिन वो उसकी मदद करना चाहता है। तो इस तरीके से, आ, इस पोइम में हमने किस तरह से बोर्ड परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं, एक्सट्रैक्ट टाइप जो प्रश्न हैं उनके बारे में और शॉर्ट आंसर टाइप जो प्रश्न हैं उनके बारे में हमने डिटेल में चर्चा की। तो उम्मीद है ये कविता आपको पसंद आई होगी। यदि ये पोइम आपको अच्छी तरह से समझ में आ गई हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching and listening.